नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं news4nation. देर रात खबर आती है कि यूपी के पूर्व विधायक mukhtar ansari की मौत हो गई है। उनकी मौत हार्ट अटैक की वजह बताई जा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ mukhtar ansari की मौत को लेकर tejashwi yadav ने ट्वीट किया है। tejashwi yadav ने क्या कुछ ट्वीट में लिखा है, हम आपको अपने स्क्रीन पे वो ट्वीट दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि tejashwi yadav ने mukhtar ansari की मौत पर ट्वीट करके लिखा है, यूपी से पूर्व विधायक श्री mukhtar ansari के इंतकाल का दुखद समाचार मिला। वहीं दूसरी तरफ वो लिखते हैं कि परवरदिगार से प्रार्थना है कि दिवंगत आत्मा को शांति तथा शोकाकुल परिजनों को दुख सहने की शक्ति प्रदान करे। कुछ दिन पूर्व उन्होंने शिकायत की थी कि उन्हें जेल में जहर दिया गया है, फिर भी गंभीरता से नहीं लिया गया। प्रथम दृष्टया से न्यायोचित और मानवीय नहीं लगता। संवैधानिक संस्थाओं के ऐसे विचित्र मामलों और घटनाओं पर स्वतः संज्ञान लेना चाहिए। आपको बता दें कि mukhtar ansari जेल में बंद थे और tejashwi yadav ने उनके जेल में बंद होने को लेकर भी लिखा है और कहा है कि कुछ दिन पहले ये खबर मिली थी कि mukhtar ansari को जेल में जहर दिया गया है, उन्हें मारने की कोशिश उनकी की जा रही है। और अब mukhtar ansari की यानी कल बीते दिन खबर निकलकर सामने आती है कि उनकी मौत हो गई है। माफिया नेता बने mukhtar ansari को गुरुवार को तबीयत बिगड़ने के बाद बांदा जिला जेल में रानी दुर्गावती मेडिकल कॉलेज ले जाया गया। उन्हें हार्ट अटैक हुआ। कार्डियक अरेस्ट से माफिया mukhtar ansari की मौत हो गई। बांदा जिला अस्पताल के डॉक्टरों ने मुख्तार को बचाने की काफी कोशिश की, मगर उसे नहीं बचा पाए। माफिया मुख्तार की मौत से उत्तर प्रदेश में हड़कंप मच गया है। इसी के साथ अब मुख्तार की मौत पर राजनीति भी होने लगी है। bihar के पूर्व डिप्टी सीएम tejashwi yadav ने सोशल मीडिया पर ट्वीट करते हुए अपनी बातें भी लिखी हैं। उन्होंने कहा है कि पूर्व में उन्होंने शिकायत की थी कि उन्हें जेल में जहर दिया गया है, फिर भी इस बात को कोई भी गंभीरता से नहीं लिया। इस बीच समाजवादी पार्टी का भी mukhtar ansari को लेकर बयान सामने आया है। सपा ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि पूर्व विधायक श्री mukhtar ansari जी का इंतकाल दुखद, ईश्वर उनकी आत्मा को शांति दे, शोकाकुल परिजनों को ये असीम दुख सहने का संबल प्राप्त हो। इस बीच mukhtar ansari की मौत के मद्देनजर राज्य सरकार ने पूरे राज्य में दंड प्रक्रिया संहिता सीआरपीसी की धारा 144 के लगा दी गई है। उत्तर प्रदेश के पुलिस महानिदेशक प्रशांत कुमार ने कहा है कि कानून व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए पूरे राज्य में 144 धारा लगा दी गई है। आपको बता दें कि इससे पहले भी विभिन्न आपराधिक मामलों में बांदा जेल में बंद बाहुबली पूर्व विधायक mukhtar ansari की तबीयत बिगड़ने के बाद मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया था। मुख्तार के भाई सांसद अफजाल अंसारी के मुताबिक मुख्तार ने दावा किया था कि उन्हें दो बार खाने में जहर दिया गया है। हालांकि शासन ने डॉक्टर के पैनल पोस्टमार्टम के लिए बना दिया है। पोस्टमार्टम का वीडियो रिकॉर्डिंग भी कराया जाएगा।
तो आप देख सकते हैं कि बाहुबली नेता और उत्तर प्रदेश के पूर्व विधायक mukhtar ansari की हार्ट अटैक से मौत हो गई है और उसकी मौत को लेकर अब राजनीति भी नजर सामने आ रही है। एक तरफ जहां tejashwi yadav ने mukhtar ansari की मौत पर ट्वीट करते हुए कहा है कि कहीं ना कहीं इस बात को लेकर mukhtar ansari पहले भी कह चुके हैं कि उन्हें जेल में जहर दिया गया, उनके खाने में जहर दिया गया है, लेकिन इस बात को कोई भी सीरियस नहीं लिया है। आपको बता दें कि बीती रात खबर निकलकर सामने आती है कि बाहुबली नेता उत्तर प्रदेश के पूर्व विधायक mukhtar ansari की मौत हो गई है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।